हेलो दोस्तों, welcome to VIGYAN KINGDOM. आज मैं Class tenth की साइंस का दूसरा चैप्टर आप लोगों के लिए स्टार्ट कर रहा हूं। इस चैप्टर का नाम है अम्ल, क्षार और लवण। चलिए इसकी शुरुआत करते हैं। सबसे पहले चैप्टर का नाम लिखते हैं, अम्ल, क्षार और लवण। बच्चों ये चैप्टर का नाम है। इसमें स्पेशली हम अम्ल के बारे में पढ़ेंगे, क्षार के बारे में पढ़ेंगे और लवण के बारे में पढ़ेंगे, और अम्ल किन किन धातुओं के साथ किस प्रकार से रिएक्शन करता है और क्या प्रोडक्ट देता है ये भी पढ़ेंगे। और साथ में क्षार के बारे में भी सेम, कौन से धातु अधातु के साथ रिएक्शन कर सकता है ये पढ़ेंगे। लवण की क्या खासियत होती है, अम्ल और क्षार से कैसे डिफरेंट होता है ये पढ़ेंगे। और साथ में इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे पी एच स्केल के बारे में। पी एच स्केल क्या होता है और अम्ल और क्षार की मान यानी पी एच मान को किस प्रकार से बताता है, ये सभी चीज़ें हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। चलिए इस चैप्टर की शुरुआत करते हैं। सबसे पहला टॉपिक रहेगा अम्ल। आइए शुरुआत करते हैं। बच्चों पहला टॉपिक होता है अम्ल, और अम्ल को कहते हैं इंग्लिश में एसिड। अब इसकी सबसे पहले आप परिभाषा देखेंगे। परिभाषा क्या होती है? अम्ल वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में जलीय विलयन में दो या दो से दो या दो से अधिक हाइड्रोजन आयन देते हैं, अम्ल कहलाते हैं, अम्ल कहलाते हैं। ये अम्ल की सबसे साधारण और सिंपल परिभाषा है। इस परिभाषा से आपको ये समझने को मिलता है कि अम्ल ऐसे यौगिक होते हैं, ऐसे पदार्थ होते हैं जो कि जलीय विलयन में जाते ही तुरंत हाइड्रोजन आयन देते हैं। इस प्रक्रिया को हम समझते हैं कि कैसे। कुछ हमारे पास उदाहरण हैं, उनको हम समझना चाहेंगे। अब हम अम्ल के उदाहरण के बारे में समझते हैं। अम्ल के उदाहरण मेरे पास हैं। पहला उदाहरण है मेरे पास एच एच सी एल का, ठीक है, एच सी एल का उदाहरण है। अब दूसरा उदाहरण मेरे पास है H two S O four का। तीसरा उदाहरण मेरे पास है H two C O three का। ये तीन तीन उदाहरण के बाद चौथा उदाहरण है मेरे पास H two N O three का, ठीक है। अब H two N O three का यहाँ पर हम एच टू की जगह केवल एच लेते हैं, ठीक है, बस। अब आप समझना, इन उदाहरणों को समझने की कोशिश करना, इनमें क्या चीज़ अलग होती है। देखिए ये सभी अम्ल हैं कि नहीं, इनकी पहचान हम इनको पानी में डालते हैं और ये आयनों में टूटते हैं किस फॉर्म में, ये समझते हैं। यदि एच सी एल को पानी में डालते हैं तो ये हाइड्रोजन आयन देगा प्लस क्लोरीन आयन देगा। इससे हमें पता चलता है कि हमें हाइड्रोजन आयन प्राप्त हुआ है इस यौगिक में से, तो ये अम्ल है। दूसरा है H two S O four. अब H two S O four को अगर आप पानी में डालते हो तो दो हाइड्रोजन आयन निकल के आएंगे, क्योंकि यहाँ हाइड्रोजन के परमाणु की संख्या दो है और एस ओ फोर नाम का छोटा जो अणु है उसकी संख्या केवल एक है। लेकिन इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन दो खो रहा है, इसीलिए उसके ऊपर जो नेगेटिव चार्ज आने वाला है एस ओ फोर के ऊपर वो माइनस एक नहीं बल्कि दो आएगा।
अब आप समझ चुके होंगे क्यों दो आया है, क्योंकि हाइड्रोजन आयन जो है दो बार बने हैं, तो यानी कि एक एक करके हाइड्रोजन ने अपने अणु सॉरी इलेक्ट्रॉन खोना शुरू किया होगा। इसकी वजह से इन इलेक्ट्रॉन्स को ग्रहण करने के लिए ऑक्सीजन तैयार हुआ होगा और ऑक्सीजन ने एक एक करके दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे ग्रहण किए, इसी के कारण से एस ओ फोर के ऊपर नेगेटिव चार्ज दो आया है। ठीक है, अब यहाँ समझते हैं इस चीज़ को, यहाँ H two S O four में यहाँ देखते हैं इसके हाइड्रोजन आयन की संख्या यहाँ दो निकल के आएगी। आ, कारण यह है कि यहाँ एच टू की संख्या दो है, यानी हाइड्रोजन के परमाणु दो हैं, इसीलिए हाइड्रोजन आयन यहाँ पर दो बन रहे हैं। अब सी ओ थ्री को देखना शुरू करेंगे तो सी ओ थ्री जो है वो उसमें कितना नेगेटिव चार्ज आ सकता है, तो ये देखिए एच टू की संख्या यहाँ पे दो है, हाइड सॉरी यहाँ पे हाइड्रोजन की संख्या दो है, इसलिए दो बार हाइड्रोजन आयन बने हैं, तो यहाँ पर भी नेगेटिव चार्ज कितना आएगा, दो आएगा, सिंपल। अब यहाँ हाइड्रोजन की संख्या एक है तो सबसे पहली बार हाइड्रोजन आयन एक बनेगा। अब एन ओ थ्री की संख्या, जो एन ओ थ्री छोटा अणु है, यहाँ पर भी छोटा अणु है, तो एन ओ थ्री की संख्या कितनी है, एक बार, लेकिन इस पर आवेश कितना आएगा ये समझने वाला, ये समझने का पॉइंट है। आवेश कितना आएगा, आवेश आएगा हाइड्रोजन आयन पे जितना आवेश आया उतना ही आवेश एन ओ थ्री माइनस पे आया, एन ओ थ्री पे आएगा, उतना ही आवेश एन ओ थ्री पे आ रहा है तो माइनस वन आएगा। अब ये सभी आप उदाहरण देखकर एक बात समझ चुके होंगे कि इन सभी यौगिकों के अंदर <clears throat> इन सभी उदाहरणों को देखकर आपको ये पता चल रहा होगा, इन सभी यौगिकों के अंदर आपने देखा कि हाइड्रोजन आयन उत्सर्जित हो रहे हैं। यदि हाइड्रोजन आयन दे रहे हैं पानी में जाने के बाद तो ये सभी क्या है, अम्ल हैं। अम्ल की खास पहचान यही होती है कि वो पानी में डालने पर हाइड्रोजन आयन देते हैं, और ये सबसे अच्छा पॉइंट है समझने के लिए। ठीक है, ओके, अब हम समझेंगे बच्चों अम्लों के गुण के बारे में, तो देखते चलिए अम्लों के गुण क्या होते हैं। अब अगला टॉपिक है हमारे पास अम्लों के गुण। अम्लों के गुण Class tenth के हिसाब से अम्ल की परिभाषा, अम्ल के उदाहरण और अम्लों के गुण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। स्पेशली स्टेट बोर्ड एग्जाम वाले बच्चों के लिए तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये क्वेश्चंस कई बार रिपीट होता है एग्जाम के अंदर कि अम्ल किसे कहते हैं उसके गुण बताइए, क्षार किसे कहते हैं उसके गुण बताइए। इस प्रकार से क्वेश्चन कई बार एग्जाम में रिपीट होता है। तो आप अम्ल की परिभाषा समझ चुके हैं और उसके उदाहरण समझ चुके हैं, और अब अम्ल के गुण देखेंगे तो इन सब चीज़ों को पक्का करने के बाद आपके कम से कम तीन नंबर पक्के हो जाएंगे। इसलिए इस वीडियो को लगातार देखते रहें और समझते रहें कि क्या चीज़ हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आइए सबसे पहला गुण होगा अम्ल का। अम्ल जलीय विलयन में जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयन देते हैं, हाइड्रोजन आयन देते हैं। दूसरा गुण होगा इसका अम्ल, दूसरा गुण है अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं, ये बच्चों दूसरा गुण है, ठीक है। तीसरा गुण देखेंगे, अम्ल लाल लिटमस पेपर को लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं, नीला कर देते हैं। ये बेटा अगला गुण है, ठीक है, अम्ल का। समझ रहे हैं आप? थोड़ी सी देर मुझे टाइम दें, मैं इस चीज़ को चेक करना चाह रहा था। लाल नीले लिटमस को लाल कर देते हैं, अरे गलत गलत लिखा दिया। फिनोप्थिलीन को रंगहीन और मेथिल ऑरेंज को लाल रंग में परिवर्तित कर देते हैं। सॉरी बेटा ये गलत हो गया, दोबारा से करेंगे इसको। ये चीज़ स्किप होनी चाहिए, यानी स्प्लिट करके कट मार देना इसको। अम्ल क्या करते हैं, नीले लिटमस को लाल करेंगे, फिनोप्थिलीन को फिनोफ्थेलिन को अम्ल, अगला गुण है ये, अम्ल नीले लिटमस लिटमस पेपर को पेपर को आप सोच रहे होंगे नीला लिटमस पेपर क्या होता है, तो ये एक सूचक होता है, इंडिकेटर होता है जो अम्ल और क्षार की पहचान कराता है। स्पेशली अम्ल की पहचान के लिए नीला लिटमस पेपर इस्तेमाल किया जाता है। नीले लिटमस पेपर को लाल कर देता है, लाल कर देता है। तो ये अगला गुण हुआ अम्ल का। इससे ठीक नेक्स्ट गुण देखिए, अम्ल मेथिल ऑरेंज, मेथिल ऑरेंज ये भी अपने आप में सूचक है। मेथिल ऑरेंज सूचक को लाल रंग में बदल देता है, बदल देता है। नेक्स्ट गुण देखिए, अम्ल फिनोल्फथैलीन को के साथ को नहीं के साथ कोई क्रिया नहीं करता है, कोई क्रिया नहीं करते हैं, नहीं करते हैं। ये अम्ल की खास पहचान है कि फिनोप्थ फिनोल्फथेलिन नाम का जो सूचक होता है उसके साथ किसी प्रकार की कोई क्रिया नहीं करते हैं। तो बच्चों ये अम्ल के गुण हैं। एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ। अम्ल जलीय विलयन में जाते ही हाइड्रोजन आयन देंगे, एक हाइड्रोजन आयन दे सकता है, एक से अधिक हाइड्रोजन आयन दे सकता है। अम्ल स्वाद में खट्टे होते हैं और अम्ल नीले लिटमस पेपर ये भी एक सूचक होता है, इसको लाल रंग में परिवर्तित कर देते हैं। अम्ल मेथिल ऑरेंज वाले सूचक को लाल रंग में परिवर्तित कर देते हैं। अम्ल फिनोल्फथेलिन नाम का जो सूचक होता है उसके साथ कोई क्रिया नहीं करते हैं, ठीक है। अब हम समझेंगे, अब हम देखते हैं कि दैनिक जीवन में हम कितने अम्लों का उपयोग करते हैं और कौन कौन से अम्ल हमारे सामने आते हैं, ठीक है। देखिए जरा, तो बच्चों ये हो गए अम्लों के गुण कंप्लीट। बच्चों ये अम्लों के गुण हो गए कंप्लीट। नेक्स्ट पॉइंट है बच्चों दैनिक जीवन के अम्ल। दैनिक जीवन दैनिक जीवन के अम्ल जीवन के अम्ल यानी कि हम दैनिक जीवन में कितने अम्लों का उपयोग कर लेते हैं। जैसे कि हम यदि फल खाते हैं, नींबू, आम, संतरा, आंवला, आंवला, इन सब में बेटा जो अम्ल होता है वो होता है सिट्रिक अम्ल। कौन सा होता है? सिट्रिक अम्ल। इन सब में सिट्रिक अम्ल होता है। वेरी सिरका जो हम होटलों में खाते हैं, प्याज इसी में डली होती है, गुलाबी रंग की हो जाती है। सिरका इसके अंदर होता है एसिटिक अम्ल, एसिटिक अम्ल, ठीक है। और अगर हम बात करें टमाटर की, जो हम प्रतिदिन खाते हैं टमाटर, टमाटर के अंदर होता है ऑक्सैलिक ऑक्सैलिक अम्ल, ठीक है। एक बार देख लीजिए, नींबू में, आम में, संतरा में, आंवला में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, सिरका में पाया जाता है एसिटिक अम्ल, और टमाटर में पाया जाता है ऑक्सैलिक अम्ल, ठीक है, सही। दही में लैक्टिक अम्ल होते हैं। अम्ल के उदाहरण समझे, अम्लों को आयन आयन कैसे बनाएंगे, अम्लों को पानी में डालने पर आयनों में कैसे तोड़ा जाता है, ये भी हमने समझ लिया, ठीक है। अब हम समझेंगे क्षार के बारे में, ठीक है। क्षार को इंग्लिश में बेस कहते हैं और समझते हैं बेस क्या होता है। सबसे पहले परिभाषा, फिर देखते हैं कि क्षार के अंदर क्या क्वालिटियाँ होती हैं, उसके गुण क्या होते हैं, उसके उदाहरण क्या होते हैं, सारी चीज़ समझते हैं। पहले परिभाषा, क्षार वे पदार्थ हैं, क्षार वे पदार्थ हैं जो जलीय विलयन में जो जलीय विलयन में एक या एक से अधिक एक या एक से अधिक एक या एक से अधिक हाइड्रोजन आयन यानी कि O H ion, इसको O H
ये O H ion है, इसको बोलते हैं हाइड्रोक्साइड आयन, हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं देते हैं।
क्षार कहलाते हैं, क्षार कहलाते हैं। अब हम समझेंगे क्षार के उदाहरणों के बारे में। पहला उदाहरण है हमारे पास प्रबल क्षार N A O H का, दूसरा है के ओ एच का, तीसरा है N A O H two का, चौथा है के ओ एच थ्री का। ये सभी हमारे पास क्या हैं, उदाहरण हैं। इन सभी को हम क्षार कहते हैं। ये भी एन ए ओ एच अपने आप में क्षार है, के ओ एच क्षार है, टू एन ए ओ एच भी क्षार है और के ओ एच भी क्षार है। इन सभी को आयनों के रूप में बदल सकते हैं, लेकिन और क्षार देखिए आप, लिथियम हाइड्रोक्साइड ये क्षार है, पोटेशियम हाइड्रो डाईहाइड्रोक्साइड ये भी क्षार है, रुबिडियम हाइड्रोक्साइड ये भी क्षार है, ठीक है। और आप समझिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड ये भी क्षार है, कैल्शियम टू हाइड्रोक्साइड ये भी क्षार है, और कैल्शियम टेट्राहाइड्रोक्साइड। और क्षारों के उदाहरण देखिए, एल्युमिनियम ट्राईहाइड्रोक्साइड, जिंक हाइड्रोक्साइड और कैडमियम हाइड्रोक्साइड, ये सभी अपने आप में क्षार हैं। इन सभी को क्षार कहते हैं क्योंकि इन सब की पहचान ये है कि इनमें सभी में O H ion दिखाई दे रहा है, तो ये सभी क्या हैं, क्षार हैं। अब हम क्या करेंगे, इन सभी को आयनों में परिवर्तित करने की कोशिश करते हैं और आपको समझाते हैं कि ये जलीय विलयन में एक या एक से अधिक हाइड्रोजन आयन कैसे देते हैं। तो यही समझने वाली चीज़ें, ज़रा लगी रहिए, जरा देखते रहिए वीडियो को, समझते रहिए कि O H ion कैसे देते हैं ये सभी क्षार वाले यौगिक, ठीक है। तो आपने समझा, इनके नाम बता देता हूँ, सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, और इसको बोलते हैं लिथियम हाइड्रोक्साइड, इसको बोलते हैं रुबिडियम हाइड्रोक्साइड, इसको बोलते हैं मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, इसको बोलते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, इसको भी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये एल्युमिनियम, ये जिंक, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। ये एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड है, जिंक हाइड्रोक्साइड है। ये सभी यौगिक अपने आप में क्षार हैं। कैसे जलीय विलयन में ये O H ion देते हैं, बस यही देखना है और फिर हम पढ़ेंगे क्षार के गुण, ठीक है। देखते रहिए। ये देखिए, इसको देखिए, सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पे एन ए प्लस देगा और O H negative देगा, तो इससे पता चलता है कि यहाँ पे O H ion प्राप्त हुआ है, क्षार है, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर दो लिखा हुआ है आगे, तो दो सोडियम के परमाणु हैं और दो ही ऑक्सीजन के, दो ही हाइड्रोजन के, यानी O H ion यहाँ से दो प्राप्त हो सकते हैं और सोडियम आयन भी दो प्राप्त हो सकते हैं। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, दो सोडियम आयन, ठीक है, प्लस दो ही O H ion, ठीक है। अब दो दो बार प्राप्त हो गए सब। अब यहाँ देखेंगे इसमें इधर यहाँ एल्युमिनियम का एक एटम है तो एल्युमिनियम का प्लस थ्री आता है जनरली, ठीक है। अब O H के कितने प्राप्त होंगे यहाँ से, O H के प्राप्त होंगे यहाँ से, O H ion जो प्राप्त हो सकते हैं बच्चों वो देखिए तीन O H ion प्राप्त होंगे, इस प्रकार से तीन O H ion प्राप्त होंगे, ठीक है। अब मैग्नीशियम यहाँ पर कितने आयन दे सकता है, मैग्नीशियम प्लस टू आयन देता है क्योंकि एस ब्लॉक के सेकंड परिवार से ये दो रिश्ता रखता है, एस ब्लॉक के वर्ग नंबर दो से इसका रिलेशन है, ये वहीं का तत्व है। अगर ये आयनित होता है तो प्लस दो आयन देता है और यहाँ O H ion भी दो निकल के आएंगे इस प्रकार से, ठीक है। अब यहाँ तीन देखो, कैल्शियम के कितने एटम है, तीन है, तो कैल्शियम के तीन एटम है तो तीन बार कैल्शियम क्या करेगा, यहाँ आयनित हो जाएगा, तीन बार आयनित हो गया कैल्शियम, प्लस O H ion कितने निकल के आएंगे यही समझना है। देखिए यहाँ O H लिखा है, इसके O H ion लिखा है, O H ion के नीचे कितना लिख रहा है, चार, और चार का मल्टीपल किससे हो जाएगा, तीन से, तो चार तिया बारह, O H ion की संख्या वहाँ पर कितनी प्राप्त होने वाली है, बारह, तो बारह O H ion प्राप्त होंगे यहाँ से। तो मैंने बोला था दो या दो से अधिक O H ion प्राप्त हो रहे हैं तो वो क्षार होता है। तो ये सभी अपने आप में क्षार हैं और ये सब आपने देखे कि क्षारों को कैसे हमने आयनों में बदला। अभी मेरे पास और उदाहरण है, उनको भी समझते हैं, जरा रुको।
अब मेरे पास कुछ और उदाहरण है, उनको भी ज़रा देख लीजिए। जैसे मान लीजिए जिंक है और जिंक ओ एच थ्री है, जिंक ओ एच थ्री है तो इसको आप कैसे बदलोगे? जिंक के साथ ओ एच यदि टू है तो आप इसको कैसे बदलोगे? यदि हमारे पास यहाँ आयरन ट्राई हाइड्रोक्साइड है तो आप इसको कैसे बदलोगे? शुरू करते हैं आगे। यहाँ एक उदाहरण मेरे पास आयरन ट्राइऑक्साइड का है, उसके बाद मेरे पास अगला उदाहरण है कैडमियम हाइड्रोक्साइड का, ठीक है। अब इन सभी को अब आप आयनों में बदलोगे, लेकिन मैं इन सब में कुछ बदलाव करना चाहता हूँ ताकि आपके लिए और चीज़ें टिपिकल हो जाएं। आप आयनों में बदलो तो आयन ज़्यादा निकल के आए आपके पास, मैं यही चाहता हूँ। मैं यहाँ पे चार लगा देता हूँ, यहाँ पाँच लगा देता हूँ, यहाँ आठ लगा देता हूँ और यहाँ नौ लगा देता हूँ। अब आपसे मैं आयनों की उम्मीद करता हूँ कि आयनों में कैसे बदलते हैं। चिंता मत करिए, मैं सब समझा दूंगा कि आयनों में कैसे बदला जाता है। यहाँ देखिए कि कितने आयन आ सकते हैं। जिंक के कितने आएंगे? नौ आएंगे, क्योंकि नौ लिखा हुआ है तो जिंक के नौ आयन आएंगे। जिंक प्लस नौ बार बन गया। लेकिन ओ ओ एच आयन जो बनने वाले हैं वहाँ पर उसका कैलकुलेशन पहले यहाँ कर लेते हैं। इस तीन का गुणा नौ में करेंगे, नौ तीन सत्ताईस होते हैं, यानी थ्री थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन होते हैं या नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन होते हैं, बात एक ही है। तो यहाँ पे सत्ताईस ओ एच आयन बनने वाले हैं, तो यहाँ पे लिख दीजिए प्लस करके twenty seven O H negative, यानी आयन बन गए सत्ताईस वहाँ पे ओ एच आयन, ठीक है। अब देखिए ये अपने आप में क्षार है, उसकी पहचान हो गई, सत्ताईस ओ एच आयन प्राप्त हुए इसलिए। यहाँ ऑक्सीजन, यहाँ पे ओ टू लिखा है, यहाँ चार से इसका मल्टीपल होगा आने वाले समय में, ठीक है। सबसे पहले हम जिंक के आयन निकालते हैं। यहाँ पे जिंक के आयन जो प्राप्त होने वाले हैं, यहाँ पे कितना लिखा हुआ है? चार लिखा हुआ है, तो चार ही जिंक के यहाँ पे आयन प्राप्त होने वाले हैं प्लस करके, ठीक है। अब आगे लिख दीजिए दो का गुणा करके चार दूनी आठ, तो आठ यहाँ पे प्राप्त होंगे ओ एच आयन, ठीक है। आसान है ना। अब देखिए आयरन कितने प्राप्त होने वाले हैं। सबसे पहले आयरन के आयन लिखिए, पाँच आयरन के आयन प्राप्त होंगे यहाँ पे, क्योंकि पाँच लिखा हुआ है। एटम यहाँ लोहा के जो एटम है वो पाँच हैं, यानी आयरन के जो परमाणु हैं वो पाँच हैं, तो पाँच आयन बन गए। लेकिन ओ एच आयन जो है यहाँ पर तीन लिखा हुआ है, तीन का पाँच से मल्टीपल हो जाएगा। जब तीन का पाँच से मल्टीपल होगा मल्टीपल होगा मल्टीपल होगा तो कितने बनेंगे यहाँ पर? अरे तीन पंचे पंद्रह, पंद्रह ओ एच आयन प्राप्त हो गए इस प्रकार से, ठीक है। पंद्रह ओ एच आयन प्राप्त हो गए। अब यहाँ पे क्या करेंगे, कैडमियम के कितने प्राप्त हो सकते हैं? कैडमियम के प्राप्त होंगे आठ, आठ कैडमियम के अणु प्राप्त हो गए यहाँ पर, लेकिन ये परमाणु हैं, ठीक है। अब देखिए ओ एच आयन कितने प्राप्त होते हैं हो सकते हैं, तो दो का गुणा आठ में हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, सोलह ओ एच आयन प्राप्त हो गए। तो ये आपने समझा दोस्तों कि आयनों में कैसे परिवर्तित करते हैं क्षार को, ठीक है। इन सभी से आपको ये देखने को मिला कि यहाँ ओ एच आयन प्राप्त हो रहे हैं तो ये सभी अपने आप में क्षार हैं। क्षार की पहचान ही ओ एच आयन होती है। जलीय विलयन में जाने पर वो ओ एच आयन देते हैं तो क्षार हैं, ठीक।
अगला टॉपिक है क्षार के गुण। अब हम समझते हैं क्षार के गुण क्या होते हैं। क्षार के गुण ये टेंथ क्लास में यूपी बोर्ड का सबसे दमदार टॉपिक है जो कई बार पूछा गया ये बोर्ड एग्जाम्स में। सबसे पहला गुण है मेरे पास क्षार जलीय विलयन में, जलीय विलयन में, क्षार जलीय विलयन में एक या एक से अधिक, एक या एक से अधिक, एक या एक से अधिक हाइड्रोजन आयन, हाइड्रोजन आयन देते हैं। तो ये पहचान हो गई, पहला गुण हो गया क्षार का, पहचान भी हो गई क्षार की। दूसरा गुण देखिए, क्षार स्वाद में चखने पर कैसे लगते हैं? क्षार स्वाद में खट्टे होते हैं बच्चों, खट्टे होते हैं। अगला गुण देखिए बच्चों, क्षार, अगला गुण है क्षार छूने पर, छूने पर साबुन की तरह लगते हैं, साबुन जैसे लगते हैं। ठीक है, अगला गुण देखिए, क्षार साबुन की तरह मुलायम होते हैं, साबुन की तरह मुलायम होते हैं, मुलायम होते हैं। तो क्षार साबुन की तरह मुलायम होते हैं, छूने पर साबुन जैसे लगते हैं। अगला गुण देखिए, क्षार, रुक जाओ, लाल लिटमस को नीला कर देते हैं, फिनोप्थिलीन को गुलाबी कर देते हैं, मेथिल ऑरेंज को पीला कर देते हैं। क्षार लाल लिटमस को, क्षार लाल लिटमस पेपर को, लाल लिटमस पेपर को, ये सूचक होता है बच्चों, पेपर को नीला कर देते हैं, नीला कर देते हैं। ये गुण हो गए क्षार के। अभी तो और गुण है मेरे पास, ठीक है, यहाँ तक के गुण समझ में आ गए होंगे। पहला गुण है क्षार जलीय विलयन में एक या एक से अधिक O H ion देते हैं। दूसरा गुण है क्षार स्वाद में खट्टे होते हैं। तीसरा गुण है क्षार छूने पर साबुन जैसे लगते हैं, क्षार साबुन की तरह मुलायम होते हैं और क्षार लिटमस पेपर को, लाल लिटमस पेपर को नीला कर देते हैं। ये क्षार तक के अभी तक के गुण हैं। अगले और गुण देखिए थोड़ा सा रुक कर। नाजुक नाजुक हाथों से ये छूट गया दिल का शीशा, खेल खेल में टूट गया। नेक्स्ट अगला गुण देखें जो भी बन रहा है, I don't know यहाँ तक कितने गुण बने थे <laughs> पता नहीं, ठीक है। अगला गुण देखो, क्षार फिनोल्फथैलीन, फिनोल्फथैलीन सूचक को, क्षार फिनोल्फथैलीन सूचक को गुलाबी गुलाबी कर देते हैं।
अगला गुण देखिए, क्षार मैथिल, गुण ही चल रहा है बेटा ये, मैथिल ऑरेंज, ऑरेंज सूचक को, यहाँ से वापस आ जाइए, क्षार मैथिल ऑरेंज सूचक को पीला कर देते हैं, पीला पीला कर देते हैं। ठीक है, ये गुण हो गए क्षार के। क्षार की परिभाषा समझी, क्षार के उदाहरण समझे, क्षार के गुण समझे। और अगले चैप्टर में, अगले सॉरी अगले लेक्चर में हम पढ़ेंगे क्षार के बारे में कि क्षार किन धातुओं से क्रिया करता है और कौन से अधातुओं से क्रिया करता है और क्या बनता है। यही हम अम्ल के लिए पढ़ेंगे।